कि नमश्चात दोस्तों कैसे हूँ आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है अगर इंटरेस्टिंग वीडिए में तो आए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों इस वीडियो में से बात करने वाला हो एक स्टोडी के बार में जो हो चुकी है मेरे साथ अभी और यह जो स्टोडी है बहुत इंट्रेस्टिंग है आपको सुनने में बहुत मज़ा आएगा यह रियलिटी है और तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले मैं बात करता हो मेरे वीडियो से जो कि मैंने आज सुभा अबलूट किया था विंडोस के बार में 5 ऐसे रिजन्स के बार में बताया था जिसके लिए आपको विंडोस इंस्टॉल नहीं करना चाहिए तो उसके बाद आज रात को मेरे पास मेल आया एक कंपणी से या फिर एक बंदे से जिसका नाम है आवर कंपणी यह आदमी मुझे मेल करता है और आपको एक screenshot सामने दिख रहा होगा कि इसने क्या क्या लिखा है मुझे आपसे इसका मेल पढ़ो या फिर मैं ही पढ़ता हू इसका मेल और आपको एतनी हैसी आएगी कि मैं बता नहीं सकता आपको तो इसका मेल पढ़ते है हम लोग यह है मैं बताता हूँ तो यहां पर सर लिखते हैं इनका नाम है और कंपनी तस्वीर दी है इन्होंने पुड़ा ब्लैक और इनका जो इमेल आइडी है वो है आओन मेल 5486 कुछ ऐसे करके अधिरेटीमेल.com ऐसा नाम पर कुछ है और यहां पर सर लिखते हैं कि न्यू एंटिवा अब यह जो मेरा नाम है इन्होंने कहां से पड़ा मुझे नहीं मालूम, मेरा ऑफ्षा रिया इन्होंने शाएद नहीं देखा यह लिख रिखा सिर्फ मेरा नाम भी गरत लिखा उसके बाद लिखते हैं कि सर मतलब सर्म नहीं चलो हावड यू वी होप यू आर वेल मैं अच्छा हूँ इस मेल को पढ़ने से पहले मैं अच्छा था अब उसके बाद बात करते हैं के यहां पे लिखा हुआ है कि we're from a reputed antivirus company यहां पे क्या लिखा हुआ है यहां पे लिखा हाँ है विए यूएसовыхSholdock छलो ठीक है इनका जो डेखने के बाद ही मुझे पता चल चुका था कि यह कोई कोई legit company तो होगा नहीं या फिर जो भी है शायद कोई prank कर रहा है यह मुझे लगा था लेकिन यह थोड़ा सा dangerous भी हो गया था मेरे साथ कैसे बताता हूँ तो उसके बाद साल लिखते हैं कि new anti-vs company चलो तो उसके बाद साल लिखते हैं कि we are from a reputed anti-vs company and we visited your youtube channel and got your mail id from there चलो इन्होंने मेरा YouTube चैनल विजिट किया था वहां से इन्हें mail id जो है मेरा business mail id तो उन्हों से इन्होंने correct किया हूँ अब तक समझ में आता है अब तक ठीक है जो spelling mistake थी वो एक गलती हुई दूसरा था इनका बिल्कुल ब्लैक तस्वीर वो और तीसरा था reputed antivirus मुझे एक बात बताओ कि आपने कभी भी और company नाम का कोई antivirus यूज किया है या फिर कभी भी आपने नाम सुना है मैंने तो नहीं सुना भाई मैंने बहुत कोर्स किया है computer का मैंने कभी और company नाम का कोई reputed antivirus नहीं सुना इसका नाम तो यह शक के दायरे में तभी आ चुके थे सर उसके बात सर लिखते है क्या देखते हूं मैं तो यहां पे सर लिखते है कि sir we recently launched our new antivirus यहां पे वाइरस पे लिंग ठीक लिका है पहले था यह VS VS से वाइरस हो गया चलो ठीक है antivirus and we want to promote it through your youtube channel इन्हों नहीं निकाला है अपना new antivirus और यह मेरे youtube channel के थू एक वीडियो के थू इसे promote करना चाहते थे ठीक है clear है चलो अब सर लिखते है we are giving you a link with this mail and you can download it from your verified website सर को English की कोई knowledge नहीं है इन्हें English की कोई knowledge नहीं है यह लिखते है कि we recently launched our new antivirus and we want to promote it through your youtube channel we are giving you a link with this mail and you can download it from your verified website मेरी भी कोई verified website है अब बताइए इनकी verified website होगी तो इनकी verified website से मुझे डाउनलोड करना पड़ेगा लेकिन इन्होंने मेरी verified website के बार में कह दिया इन्हें construction English का तो knowledge है यह नहीं छोडो और spelling का भी कोई knowledge नहीं है चलो अब सर किया लिखते हैं देखते हैं तो दोस्तों उसके बाद सर मुझे एक download link देते हैं उस download link पे बिसके लिए एक छोटा सा link है जिसका कुछ एक देना मेरा कुछ link है www.abcf कुछ ऐसा करके है उसके बाद slash download slash kb56m.exe यह था वो software अब यह मुझे अपना जो antivirus है उसका शायद link देना चाहते थे और यही है शायद वो link मैं यही सोच रहा था तो यह वो link था मैं इस website में गया मुझे पहले से ही शक था कि यह कोई normal बंदा नहीं है इसके intention कुछ और है तो मेरे पास बहुत सार कंप्प्टिव म पर रहते हैं मतलब जो VMware है उसमें मैं काम करता हूँ तो वहां पर मैंने एक virtual PC को लिया और वहां से मैंने वो website access की तो वो website basically था एक HTTP website तो यहां पर कोई security नहीं था उस website में और वो जो website था वहां पर एक ही सब software था उस website में उस link पर click करने के बाद ही वो software automatically download होना शुरू हो अब वो software कुछ मैं दिखाऊंगा आपको basically क्या हुआ था उसके बाद मैंने वो record किया है मैं दिखाऊंगा तो उसके बाद यह सर लिखते है कि पूरा instruction दे रखा है मुझे कि यहां पर download it and install this कुछ सबस ऐसे कुछ लिखा है तो download करने के लिखा है उसके बाद इंस्टार करने के लिए सर मुझे कह रहे थे और इसके बाद सर लिखते है कि no need to activate this this is free antivirus चलो ठीक है मैं मान लेता हूँ यह तो antivirus था ही नहीं यह था एक चोटा सा virus अब virus के लिए क्या कुछ open source क्या free software कर चलो यहां पर एक वैसे चीज़ों में यह नहीं परता है अगला चीज जो सर लि नौसो डॉलर मुझे यह पे करेंगे एक review के लिए वह भी एक free antivirus का यह मजाग वाली बात लगती है कि नहीं आपको बताईए तो यह basically एक मजाग था इन्होंने मेरे साथ क्या है या पता नहीं क्या था यह लेकिन जो इसके बाद जो हुआ वो मजाग बिल्कुल भी नहीं था वो एक serious मुता था और मैं वो भी आपको दिखांगा चलो तो इसक I'll contact you for your payment मतलब वो वीडियो बनाने के साथ दिन बाद यह मुझसे contact करते वो 900 डॉलर का payment देने के लिए मुझे तो यही था तो मुझे समझ में आ चुका था कि यह कुछ गरबर है इसमें तो इसलिए मैंने अपना original जो OS था उसमें इसे try नहीं किया अपने virtual OS में इसे try किया जिससे मुझे कोई भी हानी नहीं पहुची है अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं सर और company वाले तो मैं बता दू कि तुमने मेरा जो OS बिगाने की कोशिश की थी या फिर मेरा इंटरनेट connection जो कराब करने की कोशिश की थी कुछ भी नहीं हुआ सब ठीक है तो यहां पर स लिखते है उसके बाद thanks for your time चलो ठीक है अभी यह हुआ तो दोस्तों यह जो software download हुआ उसके बाद क्या हुआ यह software इतना शातिर software था यह कि Windows Defender भी इसे डिटेक्ट नहीं कर सका कि इसमें कुछ software या फिर कुछ viral activity है तो इसके बाद मैंने वह software रन किया अपने computer में और देखा यह क्या था तो यह basically था एक code यह basically था एक bat file जिसे एक exe में convert करके मुझे भेजा गया था मेरे internet connection को disable करने के लिए अब इसे क्या कहूं मैं चलो कुछ नहीं कहता अभी आप देख लो क्या हुआ है मेरे computer के साथ में और कैसे मैंने इसे solve किया मैं basically इस वीडियो में पूरा tutorial देता हूँ आपको कि इसे कैसे solve करना है यह मेरे साथ पहले भी हो चुका है मैंने अपने classes में यह सिका है कि अगर ऐ कोई भी चिंदा करने वाली बात नहीं है तो इस वीडियो को देखते रहिए अभी तो दोस्तों जब हमने डाउनलोड किया है यह software अभी यह मेरा virtual PC है यह Windows 8 है यहाँ पर आप देख सकते हो सामने यह antivirus है तो antivirus का setup है यह antivirus नहीं एक virus है देखते है इसे कैसे open करना है त तो scan करते है चलो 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 होड़ा है यह scan और यहाँ पर scan scan complete हो चुका है तो scan में कोई result है नहीं यह clear है okay है कोई problem है नहीं अभी देखते हैं फिर भी Windows Defender इसे पकड़ नहीं पा रहा है तो इसे open करता हूँ अभी मैं इसे open करता हूँ इससे पहले मैं आपको दिखा दू कि properties में से यह exe file है जो कि 282kb का है अब 282kb का कोई setup है होता नहीं है Microsoft के setup के अलावा फिर भी देखते हैं इसे चलो इसे run as administrator करना पड़े कि अब्रक्शन में इसा लिखा था तो यहां पे हम लोग इसे run as administrator ही करेंगे और देखेंगे कि यह क्या कुछ अपने रंग दिखाता है तो यहां पे आपको एक जितावनी देदू ऐसे मेला है तो फिर चलो इस run as administrator करता हूँ मैं चलो run as administrator किया मैंने yes अचा वेटिय चलो थीक है खर खर एक खर एक और दिखाता है तो इसा वहा है प्लून नहीं पिदा अब aja और देखनांपाड़गा अब ठीक धाब नहीं होया मतलब यदू कुछ औरी सर्व 145 से यह यहाँ पर तो सब कुछ ठीक है क्या है यह मेरे कल से यह कोई बैट फाइल होगा दोस्तों यहाँ पर हमारा इंटरनेट है वो नहीं आ रहा भी अच्छा मतलब इंटरनेट कनेक्शन को डिसेबल करने का यह कुछ था कमांड वावान था शायद देखते हैं यहाँ पर मैल्वर डिटेक हो चुका है विंडोस डिफेंडर कह रहा है तो इसे अभी तक अभी हम लोग स्किप करते हैं और देखते हैं चलो इंटरनेट ओपन होड़ा है कि नहीं गूगल डाट कोम नहीं इंटरनेट महीं है तो यहां पर मेरे कहल से यह बैट फाल है जिसके जरीह मेरा internet क। गनेक्शन का दो यहां पर इसे फिक्स किया जा सकता है मेरे कहल से चलो मैं अपनी लॉगिन आइडी में फाल मैं वबेंक्ग करते हूँ काम नहीं कर रहा काम बिल्कुल नहीं कर रहा चलो तिसे इस फिक्स करते हैं दोस्तों दोस्तों इस प्रॉब्म को और कम करने के लिए सिंपली आपको पहले उपन करना पड़ेगा CMD Windows R दबाओ उसके बाद CMD लिखके इंटर दबाओ रन में जाके CMD दबाओ तो यहां पर डॉस खुल जाएगा डॉस में आपको लिखना है सिंपल एक कमांड जो मैंने सिखा था अपने जाएगा तो मेरा IP अड्रेस यहां पर सेंसर है मैं ठक रका है आपको नहीं दिखा सकता मैं तो यहां पर जो configuration है वो ठीक हो जाएगा इसके बाद आप सिंपली इंटरनेट मेरे ख्याल से अक्सेस कर सकोगे तो यहां पर मैं मैं Chrome open करता हूँ और यहां पर Google एक मिनिट पहले मैं अपना जो IP एड्रेस है वहां पर login कर देता हूँ अपने सर्वर में तो यह भी थोड़ा सा sensor हो जाएगा यह मैं नहीं दिखा पाऊंगा आपको चलो तो यहां पर मैं देखते हैं वो डाउनलोड हो रहा है कि नहीं उस साइट में मैं अक्सेस कर सकता हूँ अभी या नहीं तो यहां पर proxy script जो डाउनलोड होना चालो हो चुका है तो इसके बाद काम करेगा चलो आ चुका है मतलब मेरा internet connection जो था वो बिलकुल ठीक है अब यहां पर google access करता हूँ मैं देखता हूँ google ठीक से काम कर रहा है भी या नहीं तो google access कर सकते हैं तो यही था method अगर आपके साथ भी यही होता है तो आप भी यही steps follow किजएगा आपका computer ठीक हो जाएगा thank you दोस्तो आज मैं आप दोस्तो आज बिसी के लिए मैं आपसे कोई like की aim नहीं रखूंगा subscribe करने के लिए नहीं काऊंगा लेकिन बोलूंगा इसे ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को share करो ताकि अगर ऐसा ही मेर किसी और को भी मिले तो वो भी इस problem को overcome कर सके औ और उसे कोई harm ना हूँ तो बस आज के लिए विडियो खदम मिलता हूँ मैं बहुत ही जल्दे को और वीडियो में आपसे तब तक के लिए चैहिंद बन्नमातरम